ऐसे मजबूर किया है भाई मतलब अब मैं खुदकुशी करने के लिए तैयार हूँ।
जो मेरे पापा हैं उनकी सैलरी बंद की है और हमें पढ़ाई में बहुत दिक्कत हो रही है।
वीसी साहब का सेक्रेटरी, उसने मुझे बॉडीगार्ड से गन की नोक पर भगवाया वहाँ और धमकाया वहाँ और मुझे वहाँ मतलब ऑफिस में आने और चैलेंज की भी, अगर आप दोबारा यहाँ आओगे हम आपको।
नाज़रीन, इस दौर में नौकरी मिलना बहुत ही मुश्किल है और अगर किसी व्यक्ति को, किसी शख्स को नौकरी मिलती है और उसको जो है उस नौकरी से निकाला जाता है, ये उसके लिए कितनी जो है टेंशन की बात होगी, कितनी परेशानी की बात होगी। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं KASHMIR CROWN और मैं हूं अबरार। नाज़रीन, मैं अभी ज़िला डोडा के इलाका भद्रवाह में हूं और सरतंगल इलाके में हूं और मेरे साथ एक शख्स है जो सालों से 2009 से लेकर आज तक जो है दर दर की ठोकरें खा रहे हैं और कभी एक दफ़ातर में, कभी दूसरे दफ़ातर में, कभी एक ऑफिसर के पास, कभी दूसरे ऑफिसर के पास अपनी जो है दर्द लेकर जाते हैं, लेकिन इनकी सुनवाई कहीं नहीं हुई और इनकी जो है इंक्वायरियाँ भी बहुत सारी हुई इनको, इनके केस को लेकर ये, और लेकिन अभी तक जो है ये किसी इंक्वायरी से जो है सेटिस्फाई नहीं है। इनका यही कहना है कि मुझे जो है पहले नौकरी दी जाती है, लगाया जाता है दो उन्नीस सौ इक्यानवे में, उसके बाद जो है मुझे फिर से जो है मुझे निकाला जाता है दो हज़ार नौ में और इलीगली जो है निकाला जाता है, जो इनका कहना है। मैं इन्हीं से पूरी तफसीलन जानकारी लूँगा, इन्हीं से जानूँगा कि क्या कुछ इनके साथ हुआ। मुझे सबसे पहले अपना नाम बताएं।
हाँ, मेरा नाम मोहम्मद दीन है, मैं भद्रवाह का रहने वाला हूँ।
जी, तो क्या कुछ प्रॉब्लम्स, क्या कुछ दिक्कतें आपके साथ हुई, क्या कुछ कहानी है आपकी, पूरी लंबे अरसे की कहानी जो है, कितने सालों की कहानी है ये और अभी तक कहाँ पहुँचे आप?
भद्रवाह, हाँ, भद्रवाह सर। हाँ, मेरा ये जो प्रोसेस चला है ये ना, मैं नाइन्टी वन में अपॉइंटमेंट था सुकास्ट में और हम दो तीन आदमी थे। एक हाँ, ये Sher Kashmir university agriculture science and technology.
कौन सा डिपार्टमेंट है ये? जी।
हाँ, तो नाइन्टी वन में जब हम अपॉइंटमेंट मैं अपॉइंटमेंट हुआ हूँ, जो मेरे साथ थे तो मतलब उनकी बैग थी वहाँ, उनको बैग पर मतलब बिना अपॉइंटमेंट के मतलब रेगुलाइज किया गया है। और उसमें मतलब एक जो दूसरा था दीवान चंद, तो दीवान चंद मतलब उसको उसको मतलब रेगुलाइज करके उसको उसकी वेरिफिकेशन हुई तो वो मतलब उसके कागज़ फ्रॉड में निकले और उसको मतलब डिपार्टमेंट वालों ने फ्रॉम सर्वर डिसमिस कर दिया।
कब लगाया, कब गया आपको?
ये नाइन्टी वन में।
उसके बाद कब निकाला गया या फिर क्या मामला हुआ?
नहीं निकाल, मैं मतलब निकाला तो मुझे है नहीं, मतलब उसके बाद मतलब बात क्या हुई कि जो मेरे साथ है उनको रेगुलाइज किया बिना अपॉइंटमेंट के, कोई रिकॉर्ड मतलब कोई एस आर ओ ना, ना वो एस आर ओ में आते थे, ना उनका कोई मतलब क्लेम बनता था, तो उनको अपॉइंटमेंट किया है, जिसमें मतलब कश्मीर सिंह और अल्ताफ़ हुसैन वटकू और दीवान चंद थे।
हाँ हाँ।
तो उसके बाद मतलब मुझे छोड़ दिया। मैं तो एस आर ओ में आता था। एक तो डिपार्टमेंट वालों ने उस वक्त एस आर ओ इम्प्लीमेंट किया ही नहीं है। तो लेकिन अगर मतलब ये इस वक्त एस आर ओ चौहठ की ऑब्जेक्शन लगा रहे हैं तो उस वक्त भी मैं एस आर ओ चौहठ में आता था रिकॉर्ड के मुताबिक। उसके बाद 2002 में फिर मतलब मैं काम करता रहा तो 2002 में फिर मैंने यहाँ वी सी साहब विज़िट पर आए तो मैंने अपना केस उनके पास दिया तो उन्होंने मेरी फ़ाइल बनाकर डायरेक्टर रंगेल सिंह साहब थे तो उसने मेरा केस वी सी साहब को के पास दिया, लेकिन वो भी गायब किया दिया। उसके बाद 2006 में आर एम शर्मा यहाँ इंचार्ज थे तो मैंने फिर मतलब अप्लाई किया रेगुलाइजेशन के लिए तो उन्होंने मेरा केस बनाकर और डायरेक्टर रिसर्च को भेजा। तो डायरेक्टर रिसर्च ने उधर से मतलब उनको लिखा, भाई फॉरवर्ड केस किया, इसके डॉक्यूमेंट्स भेजो। लेकिन जो वो आर एम शर्मा थे, उसने मेरी जगह पप्पू राम के भेजे, जो चौदह साल का लगा है मतलब डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट के रिकॉर्ड के मुताबिक आज भी मतलब डिपार्टमेंट वालों ने एक आरटीआई में लिखा है, एक पाँच उन्नीस सौ अस्सी उसकी डेट ऑफ़ बर्थ है। स्कूल स्कूल से मैंने आरटीआई में उसकी डेट ऑफ़ बर्थ लाई, एक पाँच उन्नीस सौ अस्सी मतलब उसकी डेट ऑफ़ बर्थ है। तो उसको मतलब चौदह साल का लगाकर और मेरी जगह उसको रेगुलाइज किया। उस वक्त जो आज रजिस्ट्रार है, यही उस वक्त मतलब डायरेक्टर रिसर्च था। लेकिन उसने उस वक्त ऑब्जेक्शन क्यों नहीं की, भाई हाँ जी मैंने मोहम्मद दीन का रिकॉर्ड मांगा था तो आपने पप्पू राम का कैसे दिया और पप्पू राम के रिकॉर्ड की वेरिफिकेशन क्यों नहीं हुई?
तो उसके बाद जब आप इंतज़ामिया के पास गए या फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल की इंतज़ामिया, यहाँ के एडिशनल डिप्टी कमिश्नर या फिर डोडा, तो उनकी तरफ से क्या रिस्पॉन्स आया, क्या उन्होंने कहा?
वो तो मतलब उन्होंने इंक्वायरियाँ की, लेकिन मतलब वो मतलब उस इंक्वायरी पे मैं मैंने मतलब पहले इमाम दीन साहब ने इंक्वायरी की तो इस इंक्वायरी के मतलब आर्डर होने लगे, लेकिन वो मतलब इम्प्लीमेंट होने नहीं लगे। फिर मैंने मतलब इनसे कहा, भाई मैं इस इंक्वायरी पर मुतफिक नहीं ये मतलब ये फ्रॉड इंक्वायरियाँ हैं, ये इनको बुलाते नहीं हैं, ये पूरी इंक्वायरी करते नहीं। मैंने इनको बोला था इनको बुलाकर मतलब पूरा रिकॉर्ड ये लाएँ और रिकॉर्ड के मुताबिक आमने सामने इंक्वायरी होनी चाहिए, ताकि मतलब ये जो फ्रॉड डिपार्टमेंट वाले फ्रॉड लिखते थे, ये तो जानबूझकर फ्रॉड लिखते, वो वहीं क्लियर हो जाता। लेकिन मतलब ये जो गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन है, ए सी डी साहब हैं, मतलब इन्होंने भी इसमें ये भी इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं, ये भी मतलब ऐसे ही मतलब लिखते हैं, हाँ जी ऐसे ही आपका ऐसे है, लेकिन वो तो आगे मानते नहीं हैं, वो फिर जानबूझकर। इसके बाद ग्रीवांस सेल सेल वालों ने भी मतलब इसमें उनको लिखा, लेकिन इसमें आज तक मतलब मतलब ये डिपार्टमेंट वाले हरदर्मी कर रहे हैं और मतलब जानबूझकर इन्होंने मेरा क्लेम दबाया है और मेरा क्लेम बनता है इन्हीं के रिकॉर्ड के मुताबिक। मतलब जैसे जैसे ये ऑब्जेक्शनें लगाती हैं वो मुझ पर नहीं लगती हैं। एस आर ओ लगाए, एस आर ओ भी मैं फॉल करता हूँ तो और जो मेरा हक मतलब वो औरों को दिया है, तो मतलब इन्होंने मुझे इस तरह मतलब ऐसे मजबूर किया है भाई मतलब अब मैं खुदकशी करने के लिए तैयार हूँ।
मतलब और पूरी फैमिली को डिस्टर्ब कर रखा है।
नाज़रीन, मैंने देखा इनको, जब भी मैं इनको देखता हूँ तब ये भटकते हैं, तब ये भटके हुए होते हैं और हमेशा बुलाते हैं और कहते हैं कि मेरी नौकरी जो है वो मुझे नहीं मिल रही है और मेरी नौकरी है और मेरी नौकरी मुझे नहीं दी जा रही है, मुझे इलीगली तरीके से जो है निकाला गया, मुझे वहाँ पर जो है मेरी सैलरी अचानक जो है बंद की 2009 में बिना किसी रीज़न के। और जिस तरह से इन्होंने कहा कि सेटिस्फाई नहीं है और आज हमने देखा जब हम आ रहे थे वहाँ पर हमने देखा ये मज़दूरी कर रहे थे रोड में और हमने मुनासिब समझा कि आज इनकी बात फिर से जो है अवाम के सामने बड़े एडमिनिस्ट्रेटिव्स के सामने रखी जाए ताकि इनका भला कर पाए, ताकि इनको सुना जाए, क्योंकि 2009 से लेकर आज तक इनकी फ़रियाद कोई नहीं सुन रहा है, इनका कोई नहीं सुन रहा है। ये दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, ऑफिस में जा रहे हैं, सरकारी दफ्तर में जा रहे हैं, लेकिन इनका कोई नहीं सुन रहा है। क्यों नहीं सुन रहा है? एक मजदूरी कर रही हैं, एक एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉय थे ये एक, लेकिन इनको किसने मजबूर किया जो है मजदूरी करने पे। और इनकी फैमिली के बारे में भी जानेगी कि किस तरह से आप जो है घर में जो है किस तरह से चल रहा है सर्कल।
और हाँ और और इसमें ये मतलब कभी ये हेड ऑफिस वाले कहते नहीं जी आप ड्यूटी पर, मैं ड्यूटी पर जाता था, इन्होंने देन इंचार्ज वो असलम असलम देन इंचार्ज था वो शमीम एस एच ओ, इन्होंने उसे मेरी ज़बरदस्ती ड्यूटी बंद करवाई, मतलब बदरिया पुलिस पुलिस से इन्होंने मेरी ड्यूटी। और दूसरी तरफ कहते नहीं जी आप ड्यूटी पर आते नहीं थे, मतलब एक तरफ से ये पुलिस वालों से बंद करवाते हैं मुझे मतलब आना जाना, तो दूसरी तरफ मतलब मतलब इंतहाई जुल्म, ये तो मतलब ये इंतहाई जुल्म कर रहे हैं और मतलब मजबूर किया है इन्होंने मुझे, मतलब मजबूर किया, मतलब पूरी फैमिली को डिस्टर्ब किया। तो मैं चाहता हूँ इसमें आ, मैं मैं मैंने बार बार मीडिया में भी दिया, अखबारों में भी दिया, गवर्नर साहब मतलब मीडिया में गवर्नर साहब को रिक्वेस्ट भी की, हाँ जी मैं कहाँ पहुँचूँ, मेरे पास पैसा नहीं है।
थोड़ा सा ज़ोर से बोलेंगे।
अच्छा कोर्ट का आर्डर है, कोर्ट कोर्ट की डायरेक्शन भी है इसमें, तो मतलब ये तभी मतलब ये ये मतलब ज़बरदस्ती मुझे मतलब इन्होंने मतलब मुझे मारने पर, सुसाइड करने पर मजबूर किया है।
हम्म।
तो मैं चाहता हूँ इसमें गवर्नर साहब से भी मतलब हाँ कोर्ट ने क्लियर किया था भाई इस, इसका जो क्लेम बनता वो तो दे दो, तो मेरा क्लेम डिपार्टमेंट के रिकॉर्ड के मुताबिक बनता है, उन्हीं का रिकॉर्ड है मेरे पास, वही गलत लिखते हैं लेकिन उन्हीं का रिकॉर्ड मेरे पास है, वो क्लियर है।
कोर्ट ने इस बारे में क्या कहा?
जबकि एसीडी ने खुद लिखा है हाँ जी इसके बेनिफिट जो बनते हैं वो नहीं मिले हैं, ये तो आज के एसीडी ने लिखे हैं, पहले भी एसीडी साहब ने इंक्वायरी की है, एडिशनल सेक्रेटरी गवर्नमेंट ने क्लियर आर्डर किया है भाई। इससे अब मतलब दूसरा जो मेरे साथ है जिनके आर्डर ही नहीं है, जो फ्रॉड में लगाए गए हैं, जो बिना अपॉइंटमेंट के लगाए गए हैं, जैसे कश्मीर सिंह है, अल्ताफ़ हुसैन, उन पर कोई एक्शन नहीं लिया। और इन्होंने कमेटी बनाई, कमेटी में इन्होंने गलत रीज़न, मैंने कंप्लेंट की थी एडवाइज़र साहब से, जब इन्होंने एस आर ओ लगाया मैंने कंप्लेंट की तो एडवाइज़र साहब ने वी सी साहब को लिखा, तो वी सी साहब ने कमेटी बनाई, लेकिन मैंने उनके खिलाफ जो एस आर ओ में नहीं आते थे, जो मेरे साथ फ्रॉड में लगे थे, जिनकी बैग थी डिपार्टमेंट में, उनकी बैग की वजह से उनको लगा लगाए, लेकिन उस वक्त मेरे साथ जुल्म किया।
हम्म।
उसके बाद मतलब मतलब मैं आज भी जाता हूँ आ, आज के इंचार्ज ने मुझे मतलब मेरे साथ देसराज मनाज साहब थे उसने मतलब मिस्टोल मांगे उसने जब आर्डर चेक किया कहता नहीं जी आप मिस्टोल लाओ मैं जहाँ से आपकी अटेंडेंस बंद है मैं दे दूँगा। फिर मैं मिस्टोल लेकर गया साजिद मीर साहब मेरे साथ थे सरपंच लेकिन फिर वो टाल मटोल करने लगा और फिर उधर से मुझे भगाया।
हम्म।
हाँ उसके बाद जब वीसी साहब यहाँ आए 2009 में मतलब नौ नवंबर की बात है नौ नवंबर की बात 2009 में नहीं नौ नवंबर की बात है तो वीसी साहब से मैंने पूरी फैमिली ली और उन्होंने वादा किया नहीं जी आप जम्मू में आओ और मैं पूरा आपका रिकॉर्ड देखकर जो आपका क्लेम बनता है मैं मैं दे लेकिन जिस वक्त मैं वहाँ गया तो वहाँ का वो संजय शर्मा सेक्रेटरी मतलब वीसी साहब का सेक्रेटरी उसने मुझे बॉडी गार्ड से गन की नोक पर भगवाया वहाँ और धमकाया वहाँ और मुझे वहाँ मतलब ऑफिस में आने और चैलेंज की भी अगर आप दोबारा यहाँ आओगे हम आपको ख़त्म कर देंगे। तो हाँ इसके ज़िम्मेदार मतलब मैं गवर्नर साहब से भी अब मतलब अपील करता हूँ रिक्वेस्ट करता हूँ इसमें इमीडिएटली एक्शन होना चाहिए और जो मेरा मतलब क्लेम खाया है ना मैं उधर का हूँ यहाँ बिजली बिजली किराया बढ़ रहा है ना मैं दे सकता हूँ मैं कहाँ से दूँ? जब तक मतलब गवर्नमेंट ने मेरा पैसा रोका है जब तक मुझे पेमेंट ना मिले मैं कहाँ से दूँ? मैं तो इस वक्त मतलब भूख हड़ताल में हूँ।
एक
मेरा नाम समरीना है और जो मेरे पापा हैं उनकी सैलरी बंद की है और हमें पढ़ाई में बहुत दिक्कत हो रही है और वो हमारे घर की बहुत हालत ख़राब है, इसलिए हम गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो जल्द से जल्द मसले का हल करें।
तो कितनी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है पढ़ाई को लेकर?
पढ़ाई में हमें प्रॉब्लम्स आ रही हैं, घर में प्रॉब्लम्स आ रही हैं, बहुत सारे। हमें शौक़ था कि हम आगे जाके कुछ बनेंगे, कुछ करेंगे, लेकिन हमारे इस पापा की इस नौकरी की वजह से हमें पढ़ाई रुक रही है और हमें पापा को जल्द से तनख्वाह दिया जाए।
क्या रिक्वेस्ट करेंगे आप?
मैं गवर्नमेंट से यही रिक्वेस्ट करती हूँ कि इनकी जो पे रुकी है उसको जल्द से जल्द दिया जाए।
एक एम्प्लॉय आदमी जब मजदूरी करने पे उसे फोर्स किया जाता है, वो आप सोचिए किस कदर जो है मामला जो है उसके लिए जो है बहुत दुख की बात, बहुत परेशानी की बात होती है। जिस तरह से आपने इनकी सुनी कि सौकास्ट जो डिपार्टमेंट है उन्होंने इनके साथ किस तरह का जुल्म किया, मुबैना तौर पर इनका कहना था कि नाइंसाफ़ी हुई है और ये जस्टिस चाहते हैं और एलजी मनोज सिन्हा साहब से जो है ये रिक्वेस्ट करते हैं कि इस मसले को देखा जाए। और मुझे जो है सालों से जो है 2009 से लेकर आज तक मेरी कोई नहीं सुन रहा है, दर दर ठोकरे जो है खा रहा हूँ, मेरी सुनी जाए और मेरा जो ये मसला है वो हल किया जाए। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।